गृहस्थों के उपकार करने के लिए कुछ बात लिखी। उन्होंने कहा ग्रहण पंच कर्माणि, गृहस्थों के पांच कर्म हैं। क्या कर्म है? तो कहते हैं सोन्नतिर देव पूजनम, अपनी उन्नति करना, खुद को ऊंचा उठाना संसार में रह करके, यह भी गृहस्थ का एक धर्म है। फिर देव पूजा भी एक धर्म है। कहते हैं बंधु सहाय सहायम आतिथ्यम पूर्वेशाम कीर्ति रक्षणम। क्या है? स्व की उन्नति करना, अपना विकास करना, सेल्फ डेवलपमेंट। इसके बाद उन्होंने कहा देव पूजा, रिलीजन में जो आपको परंपरा से दिया गया है उसको आराध्य मान करके गुणों का स्तवन करके उनकी पूजन करना, ये कर्तव्य है गृहस्थ का, ग्रहण है पंचकर्माणि। फिर क्या है? बंधु सहाय निमित्तम, अपने ही भाई की सहायता करने के लिए आचार्य कुंद कुंद भगवान ने कहा है बंधु, बंधु सहायम आतिथ्यम। और क्या करो, नगर में गुरु आते हैं तो ये मत सोचो कि सब चौका लगा लें उसके बाद हम चौका लगाएंगे। कई लोगों की ऐसी धारणा होती है कि साधुओं के लिए आहार दान इत्यादि के लिए अगर उन्होंने चौका लगाया तो भैया नहीं लगाएंगे तो उनका निर्वाह कैसे होगा। हम कहते हैं अगर आप अपने घर के अंदर चौका नहीं लगाएंगे तो आपके परिवार में आपके परिवार का निर्वाह कैसे होगा, आप बताइए। आप साधु की चिंता छोड़ दीजिए कि हम साधु को भोजन कराते हैं तो साधु जीवित रहता है। आप ये सोचिए कि उस चौके लगाने के निमित्त से पूरे घर का वातावरण एक दिन पहले से बदल जाता है। कब कभी कल्पना करके देखिएगा, वे तो बहुत अभागे लोग हैं जिनकी तो धारणा ही नहीं है। कुछ लोगों ने ऐसी धारणा बना के रखी है पंचम काल में नहीं होते, आते हैं तो खिड़की बंद कर लेते हैं, दरवाजा बंद कर लेते हैं, चौके तक नहीं लगाते। कोई बात नहीं, हमको आवश्यकता भी नहीं है, लेकिन आपको उस आतिथ्यम धर्म की आवश्यकता थी। एक दिन पहले से जैसे मौसम बनने लगता है बारिश का, चौके लगाने से एक दिन पहले विशुद्धि बढ़ने लगती है। एक दिन पहले से मन के अंदर वो भाव पैदा होने लगता है, भैया महाराज जी आए हैं, तो पूरी चेतना एक साथ काम करती है। क्या खाते हैं, कैसा खाते हैं, क्या लेते हैं, क्या लेना देना उनके योग्य है। एक दिन पहले से व्यवस्था बन गई, भैया महाराज हरि का त्याग है, थोड़े मटर के दाने दे दो, राजमा दे दो, काबुली चना दे दो, मूंग मूठ दे दो। जाकर के घर में तुम खाते नहीं, तुम लेकर के आए। ये धर्म ध्यान शुरू हो गया।
अपने यहाँ तो नल का पानी, मुनि महाराज तो कुएं का पानी लेते हैं। अब शाम को पिता ने धंधा छोड़ करके धोती पहनी, कुएं का पानी खींच करके घर में ला करके दिया। माहौल बदलना शुरू हो गया। घर के अंदर छू छू की बात शुरू हो जाती है। कपड़े बगरे हैं, छूना मत। ये छू छू क्या है? घर के अंदर धर्म ध्यान है बंधुओं। ये छू छू बहुत अच्छी चीज है, इससे छूत की बीमारी नहीं लगती। जिनके घर के अंदर ये छूछू होती है सोलह की, उनके घर में किसी प्रकार की छूत की बीमारियां नहीं लगती। ये बहुत अच्छी चीज है। जैसा हॉस्पिटल में यूज होते हैं, ऐसे ठीक चौका में घर के अंदर सोलह डाल दिए, सबने डाल दिए, सबको चिंता है हमारी धोती डाली कि नहीं। बच्चा बोलता है हमारे कपड़े डाले कि नहीं, माँ बोलती है भैया हमारी साड़ी डाली कि नहीं, कल मुनि महाराज के लिए चौका लगाना है। एक दिन पहले से माहौल बनता है। वो माहौल एक दिन पहले से बना। सुबह छह बजे से निरंतर गृहिणी की साधना चलती है। ठंडियों में भी सुबह उठती है, पानी गर्म करना, छानना, कूटना, पीसना, बारह डेढ़ बजे तक निरंतर उसका एक चित्त ध्यान चलता है। उसमें किसमें? अतिथि संविभाग का व्रत का पालन करना है। ये क्या है गृहस्थ का? ये गृहस्थ के घर का वैभव है। उस गृहस्थ का क्या कहना, करोड़ों रुपए कमाए लेकिन सौ ग्राम शुद्ध आटा उसके घर के अंदर उपलब्ध नहीं है। अमूल का बटर तो रखा है, लेकिन घर के अंदर मर्यादित शुद्ध घी अगर पूछा जाए तो बोले सौ ग्राम भी नहीं है महाराज। ये हमारे घर का पाप कर्म का उदय है। ऐसा पाप कर्म का उदय है कि आरओ की तीन मशीनें लगी हैं, लेकिन मुनि महाराज को जल लेने के लिए अगर सोचें कि एक कुआं रखा हो या फिर बारिश का पानी इकट्ठी करने की एक टंकी रखी हो, महाराज घर के अंदर बारिश के पानी रखने की एक टंकी की जगह नहीं है। क्यों? साधु के लिए हमने कभी सोचा ही नहीं। घर हमने हमेशा अपनी आवश्यकता के अनुसार कस्टमाइज करके बनाया। कभी नहीं सोचा कि इस चौके में साधु भी आएंगे, उनके लिए थोड़ा सा चौका और चौड़ा कर लो। कभी नहीं सोचा कि कोई साधु आएगा, खिड़की थोड़ी और खुली रखो। क्यों? मुनि महाराज का आना जाना होता है इस घर में। खिड़कियां चौड़ी रखो, हवादार जगह रखो, बिल्कुल गर्म की व्यवस्था रखो, फर्श थोड़ा साफ सुथरा रखो। तुमने हमेशा घर के अंदर तीन की चिंता करी। सम्यक दृष्टि लोग घर के अंदर पांच की चिंता करते हैं।